प्यारे साथियों नमस्कार, इस वीडियो में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखेंगे और जानेंगे कि कैसे आप Urm Grow India private limited के न्यू वेबसाइट में Pin Request लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कंपनी में आसानी से पेमेंट करके कैसे आपको Pin Request लगाना है दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, ये कंपनी का बैंक डिटेल्स है, आईसीआई का अकाउंट है कंपनी के पास। इस कंपनी के अकाउंट में आपको पेमेंट करना है। एक पिन का Pin Request लगाना चाहते हैं तो एक पिन का पेमेंट करना है, दस पिन मंगवाना चाहते हैं तो दस पिन का पेमेंट करना है चार सौ उनचास के हिसाब से। तो दोस्तों मैंने एक पिन का एक पिन का पेमेंट कर दिया है। दोस्तों आप इस अकाउंट नंबर के स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं और इस पे दोस्तों पेमेंट कर सकते हैं। इस पे पेमेंट करने के बाद दोस्तों आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और स्क्रीनशॉट लेने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है गूगल में। दोस्तों अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आपको गूगल में आने के बाद यहाँ सर्च करना है U R M grow India dot in. क्या सर्च करेंगे दोस्तों, U R M grow India dot in. यहाँ पे दोस्तों ऊपर में आपको मेंबर लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही मेंबर लॉगिन पे क्लिक करेंगे दोस्तों आप लॉगिन पैनल पे ओपन हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आप इतना नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पे जाके Urm Grow India का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, रेड कलर का आइकन वाला। और दोस्तों इसको भी ओपन कर सकते हैं। इसको ओपन करेंगे दोस्तों आपके सामने ऐसा ओपन होगा। सबसे ऊपर में न्यू यूजर लॉगिन है दोस्तों, इस पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ से डायरेक्टली आप लॉगिन पे आ जाएंगे। तो दोस्तों एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर ले। अब दोस्तों यहाँ से आपको अपनी आईडी और पासवर्ड डाल देना है। तो मैं यहाँ पे अपनी आईडी और पासवर्ड डाल चुका हूँ। लॉगिन पे क्लिक करना है, आप अपनी आईडी में लॉगिन हो जाएंगे। नीचे आके दोस्तों ऊपर से नीचे आना है और एक्सेप्ट कर देना है। जैसे दोस्तों आप एक्सेप्ट करेंगे तो आप अपनी आईडी में आ जाएंगे। देख सकते हैं मेरी आईडी एक्टिवेट नहीं है, मैं Pin Request लगा रहा हूं कंपनी में पेमेंट करके। Pin Request लगाने के बाद दोस्तों आपको पिन आ जाएगा और आप उस पिन का यूज करके अपनी आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, ऊपर में देखिए दोस्तों होम है, होम के साइड में एरोप्लेन का मोड है, एरोप्लेन पे क्लिक करना है। दोस्तों आपको आना है ई पिन मैनेजर पे। पहला है डैशबोर्ड, दूसरा है न्यू रजिस्ट्रेशन, तीसरा है पिन्स और चौथा है दोस्तों ई पिन मैनेजर। तो दोस्तों जैसे आप ई पिन मैनेजर पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों ग्रीन कलर का एक बटन दिखेगा Pin Request का, Pin Request लिखा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं pin e pin request, requested e pin. दोस्तों इस ग्रीन कलर के बटन पे रिक्वेस्टेड ई पिन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने दोस्तों आपके सामने Pin Request लगाने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है। दोस्तों यहाँ पे पिन टाइप में दोस्तों आपको चार सौ उनचासी सिलेक्ट रहने देना है। क्वांटिटी दोस्तों यहाँ पे क्वांटिटी में आपको क्वांटिटी सिलेक्ट कर लेना है। एक पिन मंगाना चाहते हैं, दो पिन मंगाना चाहते हैं, पांच पिन मंगाना चाहते हैं। दोस्तों मैं एक पिन का पेमेंट किया हूं तो एक पिन में मंगवाऊंगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, डिपॉजिट बैंक पे क्लिक करके यहाँ पे डिपॉजिट बैंक आपको सामने ऐड मिलेगा, कंपनी का बैंक अकाउंट दिख जाएगा, अभी नहीं दिख रहा है दोस्तों, आपको सिलेक्ट कर लेना है, नहीं तो छोड़ देना है। उसको दोस्तों पेमेंट मोड में आपको यूपीआई, फ़ोनपे, गूगल पे जिस चीज़ से पेमेंट करेंगे, मैंने फ़ोनपे किया है तो फ़ोनपे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना अकाउंट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे अभी अकाउंट नहीं है बट यहाँ पे ऐड हो जाएगा अकाउंट का लिस्ट, आपको सिलेक्ट कर लेना है कंपनी का बैंक अकाउंट या जो भी अकाउंट दिखेगा उसको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे यूटीआर नंबर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यूटीआर नंबर क्या होता है दोस्तों, यूटीआर नंबर क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ।
दोस्तों देख सकते हैं आपने यहाँ पे पेमेंट किया, तो पेमेंट करने को दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये है दोस्तों यूटीआर नंबर, ट्रांजैक्शन आईडी जिसको बोलते हैं। यूटीआर नंबर कितना है, बारह चौवालीस अठहत्तर चौवालीस, बारह चौवालीस अठहत्तर चौवालीस। दोस्तों यहाँ पे आपको डालना है, ये ये नहीं डालेंगे तो आपका पिन नहीं आएगा। बारह चौवालीस अठहत्तर चौवालीस, बारह चौवालीस अठहत्तर चौवालीस बासठ अठारह। दोस्तों यहाँ पे डाल देना आपको बासठ अठारह। दोस्तों आपको बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं करना है। एंड दोस्तों अब आते हैं नीचे में, तो नीचे में चूज फाइल। दोस्तों हमने स्क्रीनशॉट करके रखा था, तो यहाँ पे दोस्तों चूज फाइल पे क्लिक करके वो स्क्रीनशॉट दोस्तों आपको अपलोड कर देनी है। देखिए मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट डाल चुका हूँ। एंड नोट में दोस्तों लिख देना वन पिन सेंड। क्या लिखेंगे दोस्तों, one pin send, one pin send fast. दोस्तों आप ये लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, बट दोस्तों मैं यहाँ पे लिख चुका हूँ वन पिन फास्ट। एंड दोस्तों आपको सेव रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सेव रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं ऊपर में ई Pin request सक्सेसफुली आ गया, क्वांटिटी वन ए एम टी चार सौ उनचास का। तो आपका ई पिन रिक्वेस्ट लग चुका है। वहाँ से जैसी कंपनी अप्रूव करेगी तो आपके वॉलेट में ई एक पिन आ जाएगा। कहाँ पे आएगा मैं बता देता हूँ। इससे पहले मैं बता दूं कि दोस्तों आपको गलत इन्फॉर्मेशन फिल नहीं करना है। अगर आप गलत इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे तो कंपनी का जो यूनिट है आपकी आईडी को ब्लॉक कर सकती है। दोस्तों फ्रॉड आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि कंपनी वहाँ पे एक एक चीज़ चेक करती है, आपके इस स्क्रीनशॉट से पेमेंट गया है कंपनी में नहीं गया है, सारा वेरीफाई करने के बाद दोस्तों आपको पिन मिलता है। पिन दोस्तों कहाँ आ जाएगा, सबसे ऊपर में देखेंगे तो सबसे ऊपर में दोस्तों ट्रॉली का ऑप्शन।